सावनेर तहसील की करीब 36 ग्राम पंचायतों का कार्यकाल 16 नवंबर 2022 को समाप्त हो गया है, जिसके चलते 18 दिसंबर 2022 को चुनाव होने तय हैं। आगामी माह में होने वाले चुनावों को देखते हुए सरगर्मियां तेज हो गई हैं। सरपंच और ग्राम पंचायत सदस्य हेतु पार्टियों के टिकट के साथ ही ग्राम स्तरों पर प्रतिष्ठित गुटों से टिकट प्राप्ति की जुगाड़ लगाकर नामांकन हेतु बड़ी संख्या में पहुंचे।
नामांकन के अंतिम दिन सावनेर तहसील परिसर में अपना नामांकन दाखिल करने हेतु प्रत्याशी अपने समर्थकों के साथ पहुंचकर शक्ति प्रदर्शन करते नजर आए। वहीं भाजपा, कांग्रेस, बहुजन समाज पार्टी आदि के बड़े पदाधिकारी कार्यकर्ता भी अपने प्रत्याशियों की हौसला अफजाई हेतु तहसील परिसर में दिन भर डेरा जमाए रहे। सावनेर तहसील के केलवद, उमरी, खैरी, ढालगांव, सावली, मोहतकर, बिचवा, कोथुरना, चिचोली, ईसापुर, पीपला, बोरुजवाड़ा, वेलतूर, सिल्लोरी, चांपा, कुसुम्बी, भेंडाला, टाकली, सिल्लेवाड़ा, वलनी, दिघई, बड़ेगांव, परसोडी, जोगा, सालाई, मंगसा, नांदा, गोमुख, पंडरी, रामपुरी, खानगांव, कोची, कोदेगांव, रोहना, मालेगांव, गोसेवाड़ी, सावरमेड़ा, ब्रह्मपुरी, भानेगांव इन 36 ग्राम पंचायतों के लिए 36 सरपंचों के साथ ही कुल 328 ग्राम पंचायत सदस्य चुने जाने हैं। इस चुनाव में मुख्य मुकाबला क्षेत्र के विधायक पूर्व मंत्री सुनील केदार और भारतीय जनता पार्टी व स्थानीय गुट के बीच होना तय है। 36 ग्राम पंचायत सरपंच और 328 सदस्यों ग्राम पंचायत सदस्यों के चुनाव हेतु इकतालीस हजार नौ सौ बानवे महिला व चवालीस हजार पाँच सौ अट्ठावन पुरुष मतदाता, ऐसे कुल छियासी हजार तीन सौ दस मतदाता मतदान कर अपने कस्बों की सरकार चुनेंगे। पूर्व मंत्री सुनील केदार और क्षेत्रीय भाजपा नेताओं की प्रतिष्ठा का सवाल। सावनेर तहसील में होने वाले 36 ग्राम पंचायत चुनाव में क्षेत्र के विधायक, पूर्व मंत्री और कद्दावर नेता सुनील केदार के साथ ही भारतीय जनता पार्टी के क्षेत्रीय नेताओं की प्रतिष्ठा दांव पर है। उक्त 36 ग्राम पंचायतों में केलवद, नांदा गोमुख, सिल्लेवाड़ा, वलनी, भानेगांव जैसे दर्जनों बड़ी ग्राम पंचायतों का समावेश होने से प्रतिष्ठा और बढ़ती दिखाई दे रही है। वहीं ग्राम स्तरीय आघाड़ी व भाजपा इस बार पूर्व मंत्री केदार को घेरने की तैयारी में है। 18 दिसंबर 2022 को संपन्न होने वाले तहसील के 36 ग्राम पंचायतों के चुनाव हेतु कुल छियासी हजार तीन सौ दस मतदाता अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, जिसके लिए कुल 123 प्रभागों के लिए एक सौ बासठ मतदान केंद्र स्थापित करने की जानकारी तहसीलदार और चुनाव अधिकारी प्रताप वाघमारे और अमोल देशपांडे ने दी है। पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष और वरिष्ठ नेता मनोहर कुंभारे, सावनेर पंचायत समिति सभापति अरुणा शिंदे, उपसभापति राहुल तिवारी, जिला परिषद सदस्य प्रकाश खापरे, कांग्रेस शहर अध्यक्ष पवन जायसवाल, सावनेर कलमेश्वर युवा कांग्रेस अध्यक्ष राजेश खंगारे, युवा कार्यकर्ता अश्विन कारुकार, चंदू कामदार आदि ने नतीजे कांग्रेस के पक्ष में आने का विश्वास जताया। देर रात तक चली नामांकन दाखिले की प्रक्रिया में 36 ग्राम पंचायत के सरपंच पद हेतु एक सौ सड़सठ तो वहीं सदस्यों के लिए 907 नामांकन दाखिल हुए। INBCN news के लिए सावनेर से संवाददाता किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।